Welcome to my channel. तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके पास कोई XIAOMI का फ़ोन है, Mi, Redmi या Poco में से कोई, और उसमें आप अपने फ़ोन में वाईफाई को कनेक्ट करना चाहते हैं, वो भी क्यूआर को स्कैन करके, पर आपको अपने फ़ोन के वाईफाई में कोई स्कैनर ही नहीं दिख रहा है। जैसा कि आप देख सकते हैं Mi के फ़ोन में कोई स्कैनर नहीं होता। आपको अगर इस वाईफाई को कनेक्ट करना है लेकिन आपको इसका स्कैनर ही नहीं मिल रहा है, आपके पास क्यूआर कोड तो है पर आपको स्कैनर नहीं मिल रहा है, तो इसके लिए मैं आपको बता दूं इसका सीक्रेट फीचर है स्कैन करने का, जो कि हिडन है। तो इसके लिए आपको कोई भी ऐप डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है और आपको मेन पेज पर भी इसका स्कैनर नहीं मिलेगा। तो इसके लिए आप अपने होम स्क्रीन पर आ जाइए और यहाँ पर आपको एक फ़ोन में स्कैनर नाम का ऐप अलग से मिलेगा, जो कि पहले ही Mi के सभी फ़ोनों में रहता है। ज़्यादातर लोग तो इसे टूल्स के फोल्डर से बाहर ही नहीं निकालते। तो आपको सिंपली बस इस ऐप को ओपन करना है। उसके बाद जो भी क्यूआर कोड आपके पास है बस उसको आप यहाँ पे स्कैन कर लीजिए और यहाँ पे कुछ इस तरह से उस क्यूआर कोड की डिटेल्स लिख कर आ जाएगी। पासवर्ड पर आप टैप करेंगे तो आपको यहाँ से उसका पासवर्ड भी शो हो जाएगा, जो भी पासवर्ड वाईफाई का होगा, और कनेक्ट टू this network पर क्लिक करके आप उस वाईफाई से कनेक्ट भी कर लेंगे। इसी तरह से आप किसी भी हॉटस्पॉट के क्यूआर कोड से अपना पासवर्ड पता कर सकते हैं। और अगर आप भी इससे क्यूआर कोड शेयर करना चाहें तो सिंपली इस पर क्लिक कर दीजिए और आपका क्यूआर कोड रेडी हो जाएगा। इसे स्कैन करके कोई भी आपके फ़ोन से वाईफाई को कनेक्ट कर सकता है। जैसे आप अपने फ़ोन में वाईफाई को कनेक्ट कर सकते हैं। आप ट्राई कर लीजिए, आपके में वर्क करेगा। और, और ये स्कैनर सिर्फ आपके वाईफाई नहीं, किसी, किसी भी क्यूआर कोड को डिकोड कर सकता है। इससे आपको उस क्यूआर कोड की पूरी डिटेल जो जो उस क्यूआर कोड में हिडन होगी वो सब यहाँ पर शो हो जाएगी। इस तरह से आप भी अपने फ़ोन के स्कैनर का यूज़ कर सकते हैं। इसी तरह के और वीडियोस देखने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching, thank you.